हाई फ्रेंड्स तो आज किस वीडियो में जो हम लोग का 799 इपोटेंट कोचन का जो स्रीख चल रहा था हम लोग ने चेप्टर 3 तो कम्पलीट कर लिया उसमें जितना भी इपोटेंट कोचन था सारे कोचन को कम्पलीट कर लिया अब हम लोग चेप्टर 2 का देखेंगे ठीक में एक भी कोचन छुटने वाला नहीं है तो इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा और हाँ एपिसोड 1,2,3,4,5,6 नहीं देखे हैं तो जा करके आप लोग मैट्रिक्स का जरूर वीडियो देखें और 6 एपिसोड वहीं स्टुडेंट देख सकता है जो मेंबर्शिप में जोइन होगा देखो 299 का 799 आपको important question मिल रहा है आपको जुड़ना होगा तो आप मेरे whatsapp पर message कर सकते हैं या call पर भी बात करके आप उसमें जोइन कर सकते हैं क्योंकि 299 में 799 important most question मिल रहा है फिर यह मौका बार-बार नहीं मिलता ज्यादा detail के लिए आपको contact number दे दिये ग 10 inverse 1 by 3 plus 10 inverse 1 by 7 देखो यह important question इस method से है कि इसी तरह का हमेशा question पूछ लेता है ओके फर्स्ट question है हम लोगा और optional है ठीक है यह आपको option में भी पूछ सकता है यानि एक number में भी और दो number में कभी भी पूछ सकता है इसलिए, इस कोचन को हम, इसको रखे हैं कि कापाता, अगले साल आप इन लोग में एही नहीं आजाए कोचन ठीक है, चांस भी है कभी-कभी एक नंबर में आता है, कभी-कभी दो नंबर में भी आता है ध्यान से करिएगा, तो फिर तो सबसे पहले ना इसको देखों हमें इसको 2 10 inverse 1 by 3 कहा है यानि 10 inverse 1by 3 जो है तो कितने बार है दो बार यहां से हम दो 한번 Ho से बना सकते हैं here do 10 inverse x के फर्मूला पर और एक 10 inverse 1 by 3 जो है दो वर है इसको simple तरीका सा बनाते हैं इसको मतलब दो बार हम लिख सकते हैं यही ना इसका कहाने का मतलब है 10 inverse 1 by 3 पलस 10 inverse 1 by 3 पलस 10 inverse 1 by 7 कभी कभी एफ लॉंग में भी ऐसा प्रशने आ जाता है ठीके इसलिए अच्छे से इसको देखिएगा तक 10 inverse 1 by 3 दो था हमने दो लिख लिया अब क्या करेंगे अब आपको एक फर्मूला याद होना चाहिए कौन सा फर्मूला यहाँ पर अप में लिख देते हैं 10 inverse x पलस 10 inverse y का फर्मूला यह होता है 10 inverse x पलस y बाटा 1 माइनस x इंटू y होता है ठीके इसी फर्मूला पर इसको बैठा दो तो पहले क्या करते हैं इसको x माल लेते हैं और इसको y माल लेते हैं यहाँ से यहाँ तक इसको फर्मूला पर रखो और इसको जेओं का तेओं लिखते चलो आगे पता चलेगा क्या करना है ठीके तो क्या करेंगे इसको फर्मूला पर लख दिए 10 inverse x plus y होता है तो x का मान 1 बटा 3 और y का विमान 1 बटा 3 रख लो अब बटा में 1 minus x into y होता है तो x का मान 1 बटा 3 y का मान 1 बटा 3 पलस यह 10 inverse 1 by 7 है तो 10 inverse 1 by 7 ओके अब क्या करेंगे अब देखो इसको solve कर लो पाले 10 inverse 3 3 का LCM 3 भाग देंगे एक बार में x और x से 1 पलस इसको भाग देंगे एक बार में x और x से 1 बटा 1 minus 1 x से गुना करेंगे 1 3 3 से गुना करेंगे 9 कितना हो गया पलस 10 inverse 1 by 7 यहां से 10 inverse 1 1 2 बाटा 3 यहां कुछ नहीं तो पलस 10 inverse 1 बाटा 7 हो गया ओके अब क्या करेंगे अब देखो देखो 10 inverse यह जो पहला है उपर चल जाएगा यह हो जाएगा 10 inverse 3 बाटा 4 पलस 10 inverse 1 बाटा 7 अब इसको फिर इसको x मालो इसको y मालो उसी फर्मूला पर 10 inverse x x कमान 3 बाटा 4 y कमान 1 बाटा 7 बाटा 1 minus x x कमान 3 बाटा 4 y कमान 1 बाटा 7 अब इसको सल्व करो इसको सल्व करेंगे तो 10 inverse साथ और चार का LCM 28 भाग देंगे साथ बार 21 पलस इसको भाग देंगे चार बार में चार से और एक से चार हो गया इसको वन माइनस तीन बटा सच्चव का 28 यहां से हो जाएगा टैन इन भार्ष 21, 24, 25 बटा 28 वन माइनस तीन बटा 28 को सल्प करोगे ता 28, 28 में तीन जाएगा 25, 25 बटा 28 हो जाएगा नहीं आ रहते देखो कुछ नहीं तो एक 28 और एक LCM 28 भाग देंगे 28 बार में 28 लाव रेक से 28 माइनस इसको भाग देंगे एक बार में 1 से और 3 से 3 यहां से देखो 10 inverse उपर 25, नीचे 28, 28 में से 3 जाएगा 25 और नीचे 28, 25, 25, 28, 28 कट कर सब क्या हो गया अब क्या हो गया 10 inverse सब कट करके एक आ गया अब क्या करेंगे 10 inverse एक किसका होता है 10 में 10, 45 का होता है एक के बदले 10, 45 लिख दो 10 बस 10 कैंसिल क्या बच जाएगा 45 और 45 को क्या लिख सकते हो पाई भाई फोर लिख सकते हो आपका एंसर यह हो गया इस पाई भाई फोर अए तो अपशन में मिलाते हैं कि पाई भाई फोर अप्सन है कि नई हैं ठीक है तो हम लोगका इस यह पूछ सही लेकिन यह पूछ लेता है लेकिन आपको जब भी हैँका इस अ कर महीं नहाएगा दो मार्क्स, पोर मार्क्स, ऐस तरह से कोचन पुछा आता है, लेकिन कभी-कभी एक्जामनोर को धिहान नहीं पड़ता है, वो लोग दे देते हैं, ओके, बट कोई नहीं, हम लोग को बनाने आना चाहिए, कैसे अभी यो कहीं भी आए, उसको हल कर देना है, ओके, देखो, यह जो कोचन हमने भी मिश्टेक से गलती से इसको सल्व कर दिया था, इसको ऐसे इसे सल्व होगा, टिक है, कोचन-2, 10 इन वर्स हो अज के रूटी3 माइनस, सेक इन वर्स, माइनस टू है, ओके तो तैन इन्फर्स रूट थीरी है न और किसका होता है ella नच्छीलिप हीैओ नैन साटक और माईनस यहाँ पर सेक में जो माईनस लगता है तो पाल Пाई राफ करना पडता है ठीक है थाँ सेक इन्फर्स है सेक में तू किसका होता है सेक let si कोलए सकती हो पाई खोलिख सकती हो पाई नंगा साधे चल्किलगे जुलेगे संसे घुझा सकते हो पाई थीरी नहसे लावर्पा 선िर ढाई तो मैनस को सरे संध्रन, caller- इसल्सक्राइच में ससफर wäre पाई माइनस मैनस व Mission कुछ युझा वकर 2πi, माइनस 3πi, अब बाटा में 3, घटा देंगे, तो माइनस πi by 3 आपका एंसर, अप्सन नमर कौन सा होगा, अप्सन नमर 20 होगा, हमने मिश्टेक से इसको D मार दिया था, हम कंसेप्ट में थोगा सा confusion पढ़ गये थे, अब धिया नहीं पड़ा कि, इसमें माइनस है, ठीक है, याद नहीं है, तो हमने मिश्टेक से कर दिया था, और D आप्सन बना दिया था, लेकिन फिर भी हमको ध्यान आया, आपको पता दिया, लाश्ट में हमको पता चला, को नहीं गलती कर दिये हैं ठीक है तो कभी कभी होता है ध्यान नहीं पड़ता है तो इसका मिन एंसर होगा ओके आप लोगो समझ में आगया होगा अब देखिए आपका तीसरा कोचन है कि साइन सेक इंवर्स सेक इंवर्स एक्स इंवर्स इसकल डुक्या होगा अपसान आपको दिया गया है तो देखो फ़ले इस कोचन को आप लोग अच्छे समझेगा इस तरह का कोचन बहुत सरा पुछा आता है अब जब आये कुछ चेंज करके तो आप लोग गलती नहीं करना ठीक है सेक इंवर्स एक्स प्लस कोसेक इंवर्स एक्स ओके तो सेक इंवर्स एक्स प्लस कोसेक इंवर्स एक्स तो क्या होगा यहां पर फर्मूला लग रहा है सेक इंवर्स एक्स प्लस कोसेक इंवर्स एक्स आपको पता चल रहा है नहीं चल रहा है न देखो यह साइन का साइन आपको यह सब सेक इन्वर्स एक्स प्लस कोश सेक इन्वर्स एक्स का फर्मुला क्या होता है पाई बाई टू होता है क्या होता है पाई बाई टू होता है तो यहां से साइन का साइन और पाई बाई टू का अने का मतला तब पाई कमान एक 180, 180 में दो से भाग देंगे, 90, साइन 90 कमान क्या होता है, साइन 90 कमान एक होता है, आपका अप्सन जो होगा, एस साही हो जाएगा, लेकिन इसके साथ में और भी कोचन पुछता है, यहाँ पर 10 inverse प्लस cot inverse कर देगा, और यहाँ पर देगा cot, चाहे शेक के, कुछ भी कर सकता है, तब फर्मूला हमें साथ ती नयाद रखिएगा, कि साइन इन वर्स एक्स प्लस, कॉस इन वर्स एक्स इसकल टू पाई बाई टू, और एक तो यह होई गया, कि इसका भी फर्मूला पाई बाई टू होता है, और एक होता है, 10 inverse एक्स प्लस, cot inverse एक्स इसकल टू पाई बाई टू, यह सब पढ़ाए हैं, पुरूब भी कराए हैं, आप लोग पढ़ते नहीं अच्छे से, तो इस सब फर्मूला याद कर लो, यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा चेंजिंग करते रहेगा, sign के जगा cost कर देगा, यहाँ पर दूसरा फर्मूला यह उदा लगा देगा, चाहे यह उदा लगा देगा, आप लोग इसको पढ़ो, महनत करो, ठीक है, बिना मेनद से कुछ नहीं होगा, सब फर्मूला यह उदा रखो, थोड़ा-थोड़ा चेंजिंग कर देगा, आप कोई के सर थे, कोचन कराए ही नहीं थे, कैसे नहीं कराए थे, सब तक कराए हैं, लेकिन आप लोग याद नहीं करते हो, ठीक है, चलो, कोई बात नहीं, अगला कोचन देखो, अब देखो, आपका कोचन नमबर 4 है, ठीक है, इसको सल्ब करते हैं, कोचन नमबर 4, दो मिठट से सल्ब हो जाएगा, ठीक है, जदि आपको फर्मूला याद है, तो आप किसी भी मिठट से, इसको सल्ब कर सकते हैं, साइन इन भर्स, 5 बाटा 13, पलस साइन इन भर्स, 16 बाटा 65, ठीक है, आपको प्रूब करना है, पाई बाई टू, इसको दो मिठट से प्रूब कर सकते हैं, एक तो साइन के फर्मूला लगा करके, या तो रूबांतरण सुतर लगा करके, साइन को 10, 10 में चेंज करके बना सकते हो, हम क्या करते हैं, बार बार तो रूबांतरण से चेंज करके बनाते ही हैं, इसको साइन के फर्मूला पर चेंज करके बना जाते हैं, देखो, एक फर्मूला याद रखो, यह वाला, sin inverse x प्लस sin inverse y क्या यह होता है sin inverse x root अंदर 1-y square प्लस y root अंदर 1-x square यह फर्मूला होता है ठीक है और इसी फर्मूला के मदद से आप लोग सल्ब कर दोगे, देखो कैसे यह x होता है और यह y होता है तो सबसे पहले क्या करेंगे इस पर बैठाएंगे इस फर्मूला पर, sin inverse x, x कमांद 4 बाटा 5 root अंदर 1-y square 1-y कमांद 5 बाटा 13 का square प्लस y, y कमांद 5 बाटा 13 root अंदर 1-x square x कमांद 4 बाटा 5 का square ओके और इसको घेर दो यह 2 हो गया एक बच गया ना इसको चुपचप ऐसे लिखते चलो आगे इसका काम आएगा ठीक है? अब इसका कोई काम नहीं है यह हो गया अब इसको सल्व कर लो sin inverse 4 बाटा 5 root अंदर 1-5 का square 25 3 का square 179 पलस 5 बाटा 13 root अंदर 1-4 का square 16 5 का square 25 पलस sin inverse 16 बाटा 65 अब यहां से sin inverse 4 बाटा 5 root अंदर यहां कुछ नहीं तो एक एक और इतना का लसी हम 179 भाग देंगे 170 बार में 177 से और एक से करेंगे 179 इसको एक बार में भाग देंगे 125 से 25 पलस 5 बाटा 13 root अंदर यहां कुछ नहीं तो 1-1 और 25 का LCM 25 भाग देंगे 25 बार में 25 लो और एक से करेंगे 25 माइनस भाग देंगे एक बार में 1 लो और 16 से 16 पलस साइन इन भार्स 16 बाटा 65 अब यहां पर बराबर का साइन ततर चलोगे तो और जमनर खूस हो जाएगा ठीके अब देखो साइन इन भार्स 4 बाटा 5 इसको भाटा होगे तो कितना आएगा 179 में 25 घटा होगे तो 144 आएगा और निचे 179 अब 5 बाटा 13 इसको भाटा होगे तो 9 बाटा 25 हो जाएगा और इस पेज पेन को थोड़ा चेंज करते हैं इतना अच्छा दिखने जाए ठीके तो दूसरा पे निलता है पलस साइन इन भार्स 16 बाटा 65 अब क्या करेंगे इसको सल्ब करो साइन इन भार्स 4 बाटा 5 गुना महना तो 144 का बर्गमूल 12 और 170 का बर्गमूल 13 पाँच बाटा 13 9 का बर्गमूल 3 25 का बर्गमूल 5 पलस साइन इन भार्स 16 बाटा 65 अब इसको कटा दो कटेगा क्या नहीं कटेगा साइन इन भार्स बर्चव का 48 13 पाचे 65 पलस यह पाँच पाँच कट गया उपर में 3 नीचे में 13 पलस साइन इन भार्स 16 बाटा 65 अब इसको बाटा पके जोड़ निकाल दो साइन इन भार्स लॉंग में आएगा कभी भी आएगा तो आपको चार्ण नंबर से भाब में आएगा ठीके छोटा में तो आएगा नहीं 65 और 13 केलसियम 65 भाग देंगे एक बार में एक ले और अरतालिस ले अरतालिस पलस भाग देंगे पांच बार में पांच ले और तिन से पंदरा पलस साइन इन भार्स 16 बाटा 65 अब यह हो जाएगा साइन इन भार्स अरतालिस और पंदरा आठ पांच तेरा और चार एक पांच और एक छोट 63 बाटा 65 और यह हो जाएगा साइन इन भार्स 16 बाटा 65 अब क्या करेंगे देखो इसको एक्स और इसको वाई उसी फर्मूला पर जो यहाँ पर बता आए है उसी फर्मूला पर फिर से बैठा दो साइन इन भार्स एक्स एक्स का भाईलू कितना है 63 बाटा 65 ओके रूट अंदर 1 माइनस y स्कौाईर y का भाईलू 16 बाटा 65 का स्कौाईर प्लस y का भाईलू 16 बाटा 65 रूट अंदर 1 माइनस एक्स का स्कौाईर 63 बाटा 65 का स्कौाईर इसको थोड़ा चेक कर लेते हैं जोड़ता गल्पनी नहीं है आठ चार बारा एक तेरा के तीन चार एक पांच एक चार ठीक है आप इसको आगे पढ़ते जाओ साइन इन्वार्स 63 बाटा 65 रूट अंदर 1 माइनस 16 का स्कौाईर 256 और 65 का स्कौाईर कितना हो जाएगा 65 का स्कौाईर निकालो तो 56 गुना 65 25 की 5 हांसिल दू 6 पांच एतिस और 2 बतिस 6 पांच एतिस की 0 हांसिल 3 46, 33, 49 5, 2, 9, 3, 12, 2, 3, 4, 42, 25 42, 25 ओके अब क्या करेंगे पलस सूरा बाटा 65 रूट अंदर 1 माइनस 63 का स्कौाईर कितना हो जाएगा 63 का स्कौाईर 33 का नव 36, 38 38, 37, 38, 36 और 1, 37 9, 16, 8, 9, 3, 49, 79 49 49, 79 बाटा 65 का स्कौाईर 42, 25 ओके अब अब साइन इन्वर्स तिरसाथ बाटा 65 रूट अंदर यहां कुछ नहीं तो एक एक और इतना का लस्यम 42, 25 इसको भाग देंगे तो 42, 25 माइनस 256 पलस सूरा बाटा 65 रूट अंदर यहां कुछ नहीं तो एक एलसीम मुझाएगा 42, 25 तो 42, 25 माइनस 49, 79 अब आगे बढ़ो साइन इन्भर्स 63, 65 रूट अंदर 42, 25 में से दूसर चपन खटाएंगे दूसर चपन 6 नहीं जाएगा तो 9 हो जाएगा यह हो गया 11 5 है 6 यह हो गया 1 है आसल दस हो गया ना एक हो गया था एक हासल दिया 10 11 हो जाएगा 11 हो जाएगा 9 अरे इतना 49, 79 कितना जाएगा 49, 79 बटा 42, 25 पलस सुरा बटा 65 रूट अंदर 42, 25 में से इतना कटाएगे तो यह जाएगा 256 अरे कितना 42, 25 ओके अब जगन नहीं है जगन नहीं तो दूसरे पेश पर आते हैं ठीके और समझाते हैं जहां सब को देखते चलना है देखो साइन इन्वर्स 63 बटा 65 इन्टू 49, 79 का जो वरगमूल होगा वो क्या होगा 63 ही होगा और इसका 65 होगा सोरा बटा 65 और इसका कितना होगा 16 होगा और इसका कितना होगा 65 होगा यहां से साइन इन्वर्स 63, 63 से गुना करेंगे यह हो जाएगा 49, 79 और इसको गुना करेंगे 42, 25 ओके पलस सुरा सुरा दूसर चपन और इसको आगे सर्व कर लू साइन इन्वर्स इसका यल्सियम 42, 25 हो जाएगा भाग देंगे एक बार में एक सर इतना से करेंगे 49, 79 इसको भाग देंगे एक बार में 100, 256 से करेंगे 256 यहां से साइन इन्वर्स दोनों को जोड़ेंगे 42, 25 हो जाएगा और नीचे भी 42, 25 कट करके एक आ गया साइन इन्वर्स एक आ गया अब यहां से साइन इन्वर्स एक का किसका होदा है फर्मूला साइन पाई बाई टू कहने साइन नबे का था साइन बाई साइन के अंसिल क्या बच जाएगा पाई बाई टू आपको क्या हो गया प्रूप हमेशा है चार नंबर से कभी भी कम नहीं आएगा प्राश्न ओके याद रखिएगा और बहुत एजी है बस आपको एक फर्मूला इसमें याद करना हो ठीक है इसे याद कर लो फिर बहुत बनाने मज़ा जाएगा ओकन भर्ट करके बनाते हो ना उससे भी एजी है चलो आगे बढ़ते हैं आपके कोचन के तरब कोचन नमबर फोर भी हो गया अब फाइब को देखा जाए फाइब भी देखो वही कोचन है सिद करें कि साइन इंबर्स टू रूट टू बाई थ्री प्लस साइन बर्स वन बाई थ्री जिकल टू पाई ये भी आच्छा कोचन है इसको भी आउसल कर देखाते हैं कोचन नमबर फाइब साइन इंबर्स टू रूट टू बाई थ्री प्लस साइन इंबर्स वन बाई थ्री इचकल टू पाई बाई टू है इसको एक्स माल लो इसको वाई फर्मूला तो पढ़ा दिये हैं कि साइन इंबर्स एक्स रूट अंदर वन माईनस वाई स्कॉयर वाई रूट अंदर वन माईनस एक्स स्कॉयर होता है साइन इंबर्स जेओ करते हों एक्स कमान टू रूट टू बाई थ्री रूट अंदर वन माईनस वाई का एक बाटा तीन का स्कॉयर पलस वाई एक बाटा तीन रूट अंदर वन माईनस एक्स स्कॉयर यानि टू रूट टू बाई थ्री का स्कॉयर बस सल्व कर दो इसको ब तू रूट तू बाई 3, रूट अंदर 1-1 का स्कॉर, 3 का स्कॉर 9, पहले एक बाता 3, रूट अंदर 1-2 का स्कॉर, 4 और रूट दू का स्कॉर, 2, आठ बाता 9, हो गया, यह कर नहीं गाना, तु रूट तू का स्कॉर का बाता 8 ही आएगा, साइन इन वर्स 2 रूट 2 बाटा 3 रूट अंदर कुछ नहीं तो 1 यह हो जाएगा कितना 9LCM भाग देंगे 9 9-1 प्लस 1 बाटा 3 रूट अंदर यहां कुछ नहीं तो 1 9 भाग देंगे 9 9x से 9-8 यह हो जाएगा साइन इन वर्स 2 रूट 2 बाई 3 रूट अंदर 9 में से जाएगा 8 बाटा 9 प्लस 1 बाटा 3 रूट अंदर 1 बाटा 9 यहां से सल्ब करेंगे साइन इन वर्स 2 रूट 2 बाटा 3 इन टू रूट 8 के का लिए सकते हैं अभी न आपको बता हैं 2 रूट 2 को हल्प करोगे तो 8 लिख सकते हो तो इस 8 को 2 रूट 2 लिख सकते हो और 9 का बरगमूल 3 और 1 बाटा 3 और 1 का बरगमूल 1 और 3 का बरगमूल 9 का बरगमूल 3 यहांसे साइन इन वर्स इसको गुना करेंगे दूदूनी के 4 रूट 2 रूट 2 दूदू चार दूनी 8 बाटा 3 रिका 9 इसको बरगम्द 1 बाटा में 9 यहांसे साइन इन वर्स लिख स्याम 9 8 प्लस 1 यहांसे हो जाएगा साइन इन वर्स 8 रेक 9 बाटा नो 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 कट गया यानि आपका आ गया साइन इंवर्स एक साइन इंवर्स एक किसका होता है साइन पाई बाई टू का साइन इंवर्स साइन कट गया क्या बच गया पाई बाई बाई टू अपका हो गया पूप पहुत इजी है ठीक है बस आप एफ फर्मूला याद र ठीक है जहान देना होगा question को six देखो sine inverse sine two pi by three इसको कैसे करेंगे देखो जो जो है पूदा लिख लो sine inverse यहां है sine sine inverse sine कि धीना मैनेस कर देढ devoted by अगा अगा थे घृचए कर लो सिलक लो टाहि Commons है यहां सा निन बन्हार थे कि अग कि anticipated यहां से कर देगा झाई हुआत युद्र कर देखिते हाइम माशार हाइओ ध्री यहां से क्या हो जाएगा पाई, तो साइन इन भर्स, साइन, टू-पाई-बाई-थ्री, यह आपका एणसर, देखो तो टू-पाई-बाई-थ्री, यह नमबर आपका एणसर हो जाएगा, ओके, आफ कितने बचे सोच रहा हैं सर तो सेम ही आप ला करके यहां भी कर दियो फिर फार्क क्या हुआ इसमें तो फार्क देखों इसमें कैसे होता है कि सांइ क्षुट enrollment Кाँ जाएक स्फ़ू खिक्ता क्या होता है क्या होता है सअंध्म फिर क्या जाएगा गलत हो जाएगा ठीक है यह पर ऐसे जो करेंगे उनका गलत हो जाएगा और फट्ट अप्शन बहुत जल्दी देगे टूपाइवे थरी अप लोग गलत करके आ जाओगे ऐसे नहीं करना है इसलिए हम आपको ऐसे बताए है ठीक है देखो सही तरीका इसका क्या है अब हम आपको समझाते हैं पो जब भी कोचन मिलेगा ऐसे करो शाइन इन्वर्स बहुत सारे पच्षे से करते हैं इसलिए हम बताए आप लोगों को ठीक है अब साइन इन्वर्स है साइन यहां से 2 पाई भाई 3 क्या करेंगे तो पाई में से जब पाई भाई 3 माइनस कर देंगे तो पाई भाई 3 आज जाएगा यह तो दिख रहा है लेकिन अब यह नहीं कि साइन अब इसको lcm लेकर करके आगे बढ़ा दो जिस तरह से बढ़ा हैं अब बना दो ऐसे नहीं हो साइन पता है तो साइन 1 on 80 माइनस एटा क्या होता है दोगना 90 है दो वैंसर संक्व्न देंटा और bunu ठीटा और किस गोणिये में होता है यह होता है सेकंड कोडिनेट में किसमें 180 माइनस ठीटा किसमें और जीरो से नब्य फ़र्ष्ट में होता है अनब्य से 180 मतलब सेकंड में सेकंड में क्या होता है और इसमें साइन और कॉस एक पलस बाकी सब माइनस तो में कोस्त प्ल सोगा सखीन नो इसलिए सआइन साइन पाई भाई कृयोंकि साइन सब्सक्राइं इसके बार मेंटेफिटी पड़ना कमेंट बक्स में कमेंट करना स्पेशल वीडियो मिलेगा आप लोग क्योंकि जो लोग जुड़े हैं उनको अलग से मिलता है लास्ट लास्ट कोचन इसको भी देख लिए जाएं तो पुसी पर थोड़ा सा जगे हैं तो इस और बना दिये जाएगएए है थे खाली नहीं है चलो इसकर बनाते हैं यह यह सक्का इद देखो माइनस है लेकिन है माइनस लग गया है तो माइनस लगया तो उसको पाई में से माइनस करना पड़ता है पाई माइनस कॉट इनभर्स देखो कभी भी कॉट रहेगा कॉस रहेगा और क्या रहता है और आपको रहता है कॉट सेक और कॉट जब भी रहता है माइनस में वो क्या करना पड़ता है उसको पाई में से माइनस करना पड़ता है क्या करना पड़ता है पाई में से माइनस करना पड़ता है यह आगया आपका क्या यह आपका आगया पाई माइनस कॉट इनभर्स और Root 3 किसका होता है Cot में Root 3 किसका होता है Cot 30 का होता है किसका होता है 30 का होता है तो यहां से Time или 10的 Cancel 60 हो लोकिशकते हैं Pi by 3 Minus Pi minus यह सब Cancel 30 हो लोकिशकते हैं Pi by 6 यहां सोझागा Pi by 3 माइनस गुना कर देगा – Pi Minus minus Plus Pi by 6 अब इसका LCM लो 6 हो जाएगा भाग देंगे 2 pi यहां कुछ नहीं तो 1 यहां से 6 pi और यहां से pi यह हो जाएगा 6 3 एनि-3 pi by 6 कटा दो दो बार में एनि-pi by 2 आपका एंसर क्या हो जाएगा-pi by 2 इसका एंसर दी यह सब चीज आपको पता होना चाहिए अएससे ही एपिसोड 2 भी कोई देखना चाहते हैं तो लिंक लिंक नहीं उसका में जुड़ना होगा 799 कोचन लेना है यह पॉर्टेंड कोचन तो 299 आपको पी करना होगा तब ही मिलेगा सब जैसे पाट 2 नहीं मिलेगा इसका अगला एपिसोड 3 मिलेगा तब 4 5 नहीं मिलेगा इस तरह से होती किये कॉल करना होगा 83838961194 थैंक यू सो मच वीडियो देखने के लिए